The master Prakash classes यूट्यूब channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। तो भैया कल एक वीडियो बनाई गई थी जिसमें आपको बताया गया था कि KVS PRT में कितने नंबर होने पर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जा सकता है, लेकिन उस वीडियो लेक्चर में बहुत सारे कमेंट आए कि भैया गुणांक कैसे बनेगा, मेरिट कैसे बनेगी, सिलेक्शन कैसे होगा। तो इस वीडियो लेक्चर में हम लोग इन्हीं सब बातों पर चर्चा करने वाले हैं कि भैया KVS PRT की मेरिट कैसे बनती है, गुणांक का क्या मतलब होता है, और ये जो आपका सत्तर अनुपात तीस लिखा गया है आपके नोटिफिकेशन में, तो सत्तर अनुपात तीस का क्या मतलब होता है। तो गुणांक हमें जानना समझना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि अगर हमें ये पता होगा तो हम अपनी बाकी के बचे हुए जो साठ नंबर का हमारा इंटरव्यू बचा हुआ है उसकी अच्छे से तैयारी कर सकते हैं और हम ये उम्मीद लगा सकते हैं कि हमारा सिलेक्शन होगा कि अथवा नहीं होगा। और आपको बाद में ये भी बताया जाएगा कि किस कैटेगरी में कितना गुणांक होने पर आप सेफ जोन में हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इन्हीं सब चीज़ों पर हमें चर्चा करनी है, मेरिट कैसे बनेगी, गुणांक कैसे निकालें और ये सत्तर अनुपात तीस का क्या मतलब होता है। ठीक है, चलिए आगे हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं कि आपका 180 नंबर की परीक्षा तो हो चुकी है, आप सभी लोगों ने अपने अपने नंबर मिला लिए होंगे कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं, लेकिन अभी परेशान मत होइए, अभी दो चरण आपके बाकी हैं जो आपकी परीक्षा हुई है उसमें पहला नॉर्मलाइजेशन होगा, उसके बाद क्या होगा, रिजर्व आंसर की आएगी। बहुत सारे प्रश्नों पर अभी आपत्ति की गई है, उसके बाद आपका रिजर्व आंसर की आएगी, यानी कि अभी आपके जितने नंबर हैं उसमें पाँच दस नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, नीचे होने की संभावना नहीं है, ऊपर ही हो सकता है। यानी कि अगर आपके 110 नंबर बन रहे हैं तो वो 115, 116, 117 तक आपके जा सकते हैं। ठीक है, तो परेशान ना रहिए, थोड़े बहुत अगर कम नंबर हैं तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। नॉर्मलाइजेशन होने दीजिए, रिजर्व आंसर की आने दीजिए, कुछ ना कुछ आपके साथ अच्छा जरूर होगा। तो 180 नंबरों को आपने पेपर दे दिया है, ये हमारा 70 से मतलब होता है। जो हमारा 70 और 30 का अनुपात है गुणांक बनाने के लिए, उसमें जो 70 गुणांक है वो 180 नंबरों का पेपर है और बाकी का जो 30 वाला गुणांक है वो हमारा 60 नंबरों का इंटरव्यू है। इंटरव्यू में ध्यान रखिएगा दो चरण होंगे, पहला 30 नंबर का आपका साक्षात्कार होगा यानी इंटरव्यू होगा, और 30 नंबर का आपको डेमो क्लास मिलेगी, यानी कि आपको क्लास में जाके कुछ ना कुछ पढ़ाना पड़ेगा, तो उसका आपको 30 नंबर मिलेगा, साक्षात्कार का 30 नंबर मिलेगा, टोटल 60 नंबर होगा। तो जो आपका दूसरा चरण होगा वो आपका 60 नंबर का होगा। ठीक है, तो साक्षात्कार में 4-5 लोग बैठे रहेंगे, आपका इंटरव्यू लेंगे। डेमो क्लास में आपको एक क्लास दे दी जाएगी या एक खाली कमरा रहेगा, उसमें जाके कोई टॉपिक आपको मिल जाएगा, वहाँ पर आप पढ़ाएंगे तो वो आपका 30 नंबरों का जुड़ेगा। तो टोटल अभी 60 नंबरों का बाकी है 180 नंबरों का कार्यक्रम आपका हो चुका है। अब गुणांक कैसे निकालते हैं, 70 और ये 30 का जो अनुपात है उसमें 70 कैसे का अनुपात कैसे निकालेंगे, यानी गुणांक कैसे निकालेंगे और 30 का गुणांक कैसे निकालेंगे, इस पर हम लोग बात करते हैं। अच्छा, इससे पहले उत्तर प्रदेश में एक उनहत्तर हज़ार भर्ती आई थी, उसी उनहत्तर हज़ार भर्ती में हमारा सिलेक्शन हुआ है और वर्तमान समय में हम राज्य सरकार में, उत्तर प्रदेश सरकार में जो है सहायक अध्यापक के पद पर कार्य कर रहे हैं। तो उसमें भी गुणांक निकाला गया था, लेकिन उसमें जो गुणांक निकाला गया था वो 60 और 40 का गुणांक निकाला गया था। तो जो उस भर्ती से संबंधित लोग हैं वो तो गुणांक बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं, लेकिन यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि 70 और जो 30 का अनुपात है यानी गुणांक है उसको कैसे निकालेंगे। टोटल ये 100 नंबर बनेगा, 70 30 100 नंबर का गुणांक बनेगा। तो 100 नंबर में आपके कितने नंबर मिल रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, काम कर गुणांक निकालते हैं। पहले हम समझते हैं कि मान लीजिए आपके 180 नंबरों का आपने पेपर दिया है और उसमें आपके 117 नंबर बन रहे हैं। एक सामान्य विद्यार्थी का यहाँ पर हम उदाहरण ले रहे हैं कि वो 180 नंबर का पेपर दे के आया, उसके एक सौ सत्तर, एक सौ सत्रह नंबर बन रहे हैं। तो गुणांक निकालने के लिए क्या करिएगा भैया, जितने नंबर आपके बन रहे हैं उसको आप ऊपर लिखिएगा, ठीक है। टोटल कितने नंबर हैं, 180 नंबर हैं, उसको आप नीचे लिखिएगा। और कितने नंबरों में आपको गुणांक निकालना है, 70 नंबरों में आपके गुणांक निकालना है, तो 70 का गुणांक कर दीजिएगा। बात समझ गए? सब लोग अपने मोबाइल से इतना कर लीजिएगा, जितना आपके नंबर आ रहे हैं उसको ऊपर लिखेंगे। टोटल 180 नंबर होता है उसे नीचे लिखेंगे और किस, किस में निकालना है, 70 के हिसाब से निकालना है, तो 70 का गुणा कर देंगे तो आपका गुणांक पता चल जाएगा। तो यहाँ पर 117 ऊपर लिखा और उसको कैलकुलेट जब करेंगे आप मोबाइल से तो 45.5 आ रहा है। इसका मतलब कि ये जो बच्चा है ये 70 नंबरों में 45.5 नंबर मिल रहा है इसे, ठीक है। अब आगे आप साक्षात्कार में जाइए तो साक्षात्कार में क्या होगा, 60 नंबरों का आपका इंटरव्यू होगा। हम मान लेते हैं आपको बहुत अच्छा आपका इंटरव्यू गया है और आपको 45 नंबर मिला है, तो वही काम आपको यहाँ पर करना है। जितना नंबर मिलेगा उसको ऊपर लिख लीजिए, यानी 48 नंबर ऊपर लिख लीजिए। कितने में से मिला है, 60 नंबरों में मिला है, 60 नीचे लिखिएगा। कितने नंबरों के हिसाब से निकालना है, 30 के हिसाब से निकालना है, तो 30 का गुणा कर दीजिएगा, तो कैलकुलेट करेंगे तो आपका 24 आ जाएगा। तो कहने का मतलब यहाँ पर है इस विद्यार्थी का 180 में पैंतालीस दस, सॉरी, 70 के हिसाब से 45.5 मिला और 30 के हिसाब से कितना मिला, 24 मिला। तो टोटल इसका कितना गुणांक हो जाएगा भैया, टोटल इसका जो, एक मिनट, हाँ हाँ, टोटल इसका जो गुणांक होगा वो होगा 69.5, ठीक है। 45 और 24 को जोड़ देंगे तो 69.5 इसका टोटल गुणांक हो जाएगा। तो गुणांक निकालना आपको समझ में आ गया, जितने नंबर मिला है उसको ऊपर लिखिए, 180 का भाग करिए और किसके हिसाब से निकालना है, 70 के हिसाब से निकालना है, 70 का गुणा कर दीजिए। तो ये गुणांक निकालने का एक शॉर्टकट तरीका था। इसका तरीका बहुत बड़ा होता है, पहले इसमें परसेंटेज निकालते हैं, फिर ये करते हैं, वो करते हैं। ये हमने जो तरीका बताया ये बहुत शॉर्ट तरीका है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आएगा गुणांक कैसे निकालना है। आप सब लोग अपना अपना गुणांक पहले निकाल के देख लीजिए किसका कितना बन रहा है।
इंटरव्यू में एक अनुमानित गुणांक आप सभी लोग मान लीजिए कि हमारा इतना बनेगा, तो उस हिसाब से आप मान सकते हैं कि हमारा कितना गुणांक बन रहा है अनुमानित, ठीक है। अभी एग्जैक्ट तो बता नहीं सकते हैं क्योंकि अभी इंटरव्यू बाकी है। तो यहाँ पर हमने मान लिया है कि ये हमारा गुणांक यहाँ पर 69.5 हमारा किसी अभ्यर्थी का जो सामान्य कैटेगरी का है, सामान्य बुद्धि का अभ्यर्थी है, 69.5 बन रहा है। तो गुणांक निकालना आ गया, मेरिट कैसे बनेगी ये समझ में आ गया, सत्तर अनुपात तीस का अनुपात का क्या मतलब होता है ये भी आपको समझ में आ गया है। अब अपने दूसरे टॉपिक पर हम लोग चर्चा करते हैं कि भैया कितना गुणांक होने पर हम सेफ जोन में रहेंगे, हमारा सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है। अब गुणांक से संबंधित अगर कोई आपके पास प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। अब दूसरे टॉपिक पर हम लोग बढ़ते हैं, दूसरे टॉपिक पे बढ़ते हैं भैया, काम करते हैं कि पहले जनरल कैटेगरी की बात करते हैं। तो जनरल कैटेगरी में जैसे कि आपको पता है कि लगभग तीस हज़ार अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए और लगभग छः हज़ार चार सौ यानी लगभग साढ़े छः हज़ार पद हैं इस भर्ती में। तो आपका बहुत ज़्यादा मेरिट नहीं जाएगी। अगर आप जनरल कैटेगरी में सत्तर से ज़्यादा गुणांक ला रहे हैं, आपका गुणांक सत्तर से ज़्यादा है तो आप सेफ जोन में हैं, आपको नौकरी हंड्रेड परसेंट मिल जाएगी। लेकिन अगर सिक्सटी सेवन से सत्तर के बीच में है तो आपके फिफ्टी फिफ्टी चांस है, ठीक है। सत्तर प्लस सेफ जोन में है यूआर कैटेगरी में, जनरल कैटेगरी में, ठीक है। इसी प्रकार से अगर हम ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ओबीसी कैटेगरी में भैया 68, 68 से प्लस है आपका, 68 से ज़्यादा नंबर है, गुणांक आपका बन रहा है तो आप सेफ जोन में हैं। और अगर पैंसठ से अड़सठ के बीच में आपका गुणांक है भैया 50-50 आपके चांस हैं इस जॉब को पाने के लिए। अगर हम लोग यही एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी कैटेगरी में 65 आपका सेफ जोन रहेगा, 65 से ज़्यादा आपका सेफ जोन रहेगा और 62 से 65 ये आपका 50-50 चांस बनेगा, नौकरी मिल भी सकती है, नहीं भी मिल सकती है, यानी पैंसठ के नीचे रहेंगे तो आप 50-50 आप कैटेगरी में रहेंगे और 65 पैंसठ से प्लस में है तो सेफ जोन में है। इसी प्रकार अगर हम लोग एसटी कैटेगरी की बात करें तो उनकी मेरिट बहुत ही कम जाती है। सेंट्रल गवर्नमेंट में एसटी कैटेगरी के जो अभ्यर्थी होते हैं वो ना के बराबर मिलते हैं, इसलिए अगर आप 60 प्लस हैं तो 100% आपको नौकरी मिलेगी, 60 प्लस हैं 100% नौकरी मिलेगी, 60 के नीचे हैं तो थोड़ा बहुत अगर एक दो नंबर नीचे हैं तो आपके 50-50% चांस बनेंगे। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी जो होती है सेंट्रल गवर्नमेंट में वो ओबीसी के आसपास ही रहती है। ओबीसी कैटेगरी के जितने नंबर होते हैं उन्हीं के आसपास आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में नंबर मिलते हैं। तो अगर आपका 68 प्लस में है तो आप 100% सेफ जोन में हैं, और अगर आपका 60 प्लस है, सॉरी 65 प्लस में है, सिक्सटी, पैंसठ प्लस में है तो आप 50-50 आपके पास चांस है और जो फिजिकल हैंडीकैप होते हैं, यहाँ पर हमने 60 लिखा है, 60 नहीं होना चाहिए, यहाँ पर 55 होना चाहिए, ठीक है। तो फिजिकल हैंडीकैप जो हमारे अभ्यर्थी हैं उनका जो है 55 गुणांक बहुत ही 100% सेफ है, और अगर 55 से भी नीचे हैं तो भी उनका सिलेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पर प्रत्येक कैटेगरी का बता दिया है कितने गुणांक होने पर आप सेफ जोन में हैं और गुणांक कैसे निकाला जाता है, इसको भी आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है। इसके बाद भी अगर आपके कोई डाउट हैं, कोई प्रश्न है, तो उसको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और कुछ भी पूछना हो, कुछ भी जानना हो, यहाँ पर हमसे अगर कोई गलती भी हुई हो तो उन सारी चीज़ों को आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। यहाँ पर जो हमने सेफ जोन बताया है उसी के आसपास आपकी मेरिट जाएगी, इससे ज़्यादा आपकी मेरिट जाने की कोई भी उम्मीद नहीं है, ठीक ना भैया। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले किसी वीडियो लेक्चर में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।